इस लाद रंके सब्सक्राइब बड़न को दबा कर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है अगर आप सभी भोशपूरी दर्शक अपनी भासे से प्यार करते हैं तो इस ख़बर को पूरा देखिएगा अंतक देखिएगा हाली में एक समीती तयार हुई है और उसका तो हम नाम तो आपको नहीं बता सकते हैं लेकिन हम इतना बता रहे हैं आपको कि उनका काम ही होगा कि भोशपूरी में जितनी भी अश्लील गाने और फिलमें बनेंगे उनको रोकेंगे और जो अकलाकार उस फिलम को बना रहे हैं और जो प्रोडूसर उस फिलम को प्रोडूस कर रहे हैं और जो डायेक्टर जो फिलम को डायेक्ट कर रहे हैं उन सब को पकड़ कर कोड़ दुआरा बिल्खुल सक्तकारवाई से उनको जेल होगी जहां यह बात पूरी तरफ पक्की हो चुकी है बहुत बड़े बड़े लोग इसमें शामिल हो चुके हैं और भोशपुरी फिल्म के लिए ही यह समीती बनाई गई है भोशपुरी फिल्मो यह जो सेंसर बोड है इतना सकते कि एक गाली तक पास नहीं कर सकता है और वैसे आपको है पता कि भोछपूरी फिलब में हैं इनमें सुधार हो रहा रहा है तिये शायद उन्होंने पवन सिंग, खेसादीलाद और दिनेसलाद निर्यू की तरफ उंगली करते हुए साफ साफ कहा है कि क्योंकि जिस तरीके से उनका इंट्रिव्यू था उन्होंने साफ तूरपर जिस तरीके से उनका बात करें लग रहा है कि यह तीनों स्टार्स कोई बिलकूर इसमें घंसीच्टने की कोश्च कर रहे हैं और तीनौ स्टार्प्स कोई यह मानते हैं कि इन तीनों की वजह से भोचपुरी में अच्लिलता है और उन्हें इस इंट्रविव में कहा कि भषपुरी फिल्मों में काफिय चलेलता है और कोई भी अगर गंधी फिल्म में मनाएगा जिसमें गंधगी होगी तुरंद उस कलाकाद को जेल होगा और हमेशा के लिए भषपुरी फिल्म में उसको नहीं मिलेगी और उसको हमेशे गली उसको बैंड कर दी जाएगा अजीवन वो निवन बन रहेगा कोई भी फिल्म उसको नहीं मिलेगी ऐसा कोट से एक वरण तैयार करवाया जाएगा और समीती ने यहीं भी कहा है कि बहुत ही जल्द हम विःढ के मुख्यमंतरी सीम से नितिश कुमार जी साथ हम मिल्टिंग करने वाले हैं और इस पर हम कारड़े आगले मही नहीं इस पर काम शुरू कर दी जाएगे बहुत तीरी से हम काम करना शुरू करेंगे अपना और ये बहुत बड़ी मतलब कि इनोंने बहुत बड़ा एक मंच तयार किया है समीती तयार हुई है इनकी वैसे आप सभी दर्शक हमें बताईए कि क्या इन तीनों स्टार की वज़े से भोचपूरी में अशलीलता है और गंदगी है शायद हमें नहीं लगता आप सभी दर्शक बहतर जानते हैं हमें कमेंड मक्स जुरूर बताईए और वैसे आपको भी पताओ कि जितने भी अलबम सिंगर्स हैं उन्हीं की वज़े से भोचपूरी में अशलीलता आईए और गंदगी आईए और पहले कि जो सिंगर्स हुआ करते थे लेकिन इस अमें जो पावन सिंग है सारी लाला और दिनिसला निर्वजी काम कर रहे हैं वो काफी बहुत बड़ी बात है और इंडिस्ट्री को आगे बढ़ा रहे हैं वैसे आप दर्शक बहतर जानते हैं कि कौन सा इस्टार भोचपूरी में अशलीलता का कारण है